दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है पोको ब्रांड की है। बैक साइड में आप देख सकते हैं पोको की ब्रांडिंग है और इसका मॉडल नंबर है Poco F4 5g। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Poco F4 5g। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं डिवाइस का सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट Xiaomi Hyper OS से अप टू डेट है। तो इस वीडियो में मैं पोको और रेडमी के उन सभी मोबाइल का FRP bypass करने का तरीका बताऊंगा, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक रिमूव करने का तरीका बताऊंगा, जिसका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट Xiaomi Hyper OS से अप टू डेट होगा। अब एक चीज ध्यान दे दोस्तों, आपकी डिवाइस FRP lock है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है, ये कैसे पता चलेगा? एक छोटा सा ट्रिक आपको बता देता हूं। आप ध्यान दीजिए दोस्तों, मेरी मोबाइल में ऊपर की तरफ कोने में आपको एक छोटा सा लॉकर दिख रहा है, है ना? तो इस टाइप का लॉकर अगर आपके मोबाइल में भी दिखता है तो इसका मतलब कंफर्म है कि आपकी डिवाइस FRP lock है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। फिर भी दोस्तों इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको कंफर्म कर दूंगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है ये पूरी तरह से FRP lock है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। यहां से सिंपल हम नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, यहां से इसे ऊपर करेंगे, ये छोटा सा बॉक्स है चेक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, स्किप this step इस पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना है क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो इस डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया, डिवाइस कनेक्ट हो गई। अब यहां से करेंगे नेक्स्ट। कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Poco F4 5G, ये पूरी तरह से FRP lock है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। यहां से सिंपल हम डोंट कॉपी पे क्लिक करेंगे और अब देखिए दोस्तों यहां पे देख सकते हैं पासवर्ड का ऑप्शन आ गया, यानी कि डिवाइस हमारी पहले पासवर्ड लॉक थी, तो आपको ये पासवर्ड पता होना चाहिए। पासवर्ड हमें नहीं पता है, पासवर्ड की जगह पे पैटर्न या पिन भी हो सकता है। सेकंड ऑप्शन ऊपर की तरफ है यूज गूगल अकाउंट इंस्टीड, मैं इस पे क्लिक करूंगा और अब देखेंगे यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया, यानी कि डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपको इसी डिवाइस का ईमेल आईडी यानी कि जीमेल आईडी यहां पे वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। ओके, कंफर्म हो गया कि डिवाइस FRP lock है। अब देखिए कैसे इसका FRP bypass करना है। अब सबसे पहले दोस्तों ईमेल आर फोन पे क्लिक करें, डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहां पे देखिए कीबोर्ड में आप देखेंगे यहां पे एक सिंबल शो करता है, वो सिंबल यहां पे शो नहीं कर रहा है। ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आप बिल्कुल बैक चले जाएं, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। आपको यहां से बिल्कुल बैक चले आना है होम स्क्रीन पे। तो यहां से मैं बिल्कुल बैक चलाया होम स्क्रीन पे। अब देखिए दोस्तों आपको करना क्या, सेटअप करना है। यहां से नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट करिए, कंट्री यहां पे देख रहे हैं ना, कंट्री चेंज कर लें, कोई भी कंट्री आप चेंज कर लें, जैसे कि मैंने ये दूसरी वाली कंट्री सेलेक्ट कर ली। ओके, उसके बाद मैं कीबोर्ड ओपन करूंगा तो यहां सर्च पे क्लिक करता हूं, कीबोर्ड ओपन हो गया और ये देखिए ये सिंबल दिखने लगा। आप सिंपल इस सिंबल पे क्लिक करें, उसके बाद ऐसे ऊपर आ जाएं, मोर दिखेगा, मोर पे क्लिक करें, उसके बाद अबाउट पे क्लिक करें, प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करें, प्राइवेसी पॉलिसी यहां पे ओपन हो जाएगी। यहां कहीं भी आप अपनी एक फिंगर ऐसे प्रेस एंड होल्ड करें, आप देखेंगे ये सारे ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ पे दिखेगा शेयर, आप शेयर पे क्लिक करें। शेयर पे क्लिक करते ही ये देखिए शेयर के ये सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पे आपको दिखेगा शेयर मी, शेयर मी पे क्लिक करें और ये देखिए शेयर मी ओपन हो गया। आपको इसे सेटअप कर लेना है, ठीक है। तो सेटअप करिए, नेक्स्ट करिए, जो भी परमिशंस आए सारे परमिशन को स्टेप बाय स्टेप आपको अलाउ करना है। अलाउ करिए, उसके बाद यहां से अलाउ करिए, ठीक है। और ये देखिए शेयर मी एप्लीकेशन ओपन हो गया और इसका स्कैनर ओपन हो गया। और अब दोस्तों, अब आपके पास होना चाहिए कोई दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस, किसी भी ब्रांड की एक दूसरी एंड्रॉयड मोबाइल आप ले लें। तो यहां पे दोस्तों मैंने एक दूसरी एंड्रॉयड मोबाइल ले ली है और इस मोबाइल में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, इस डिवाइस में प्ले स्टोर ओपन करना है, ठीक है। और प्ले स्टोर ओपन करके दो एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करने हैं। सबसे पहला एप्लीकेशन है दोस्तों शेयर मी। तो आप यहाँ पे सिंपल शेयर मी टाइप करें और सर्च कर दें। ये वाला एप्लीकेशन दिख रहा है ना आपको, इस एप्लीकेशन को इस डिवाइस में इंस्टॉल करना है। दूसरा एप्लीकेशन है activity launcher, सर्च पे क्लिक करिए, activity launcher टाइप करके आप सर्च करेंगे, ये वाला एप्लीकेशन देखिए, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। एक दूसरी मोबाइल लेनी है, उसमें आपको शेयर मी और activity launcher इंस्टॉल करना है। दोनों एप्लीकेशन इस डिवाइस में इंस्टॉल हो चुके हैं। और अब दोस्तों, अब आपको शेयर मी एप्लीकेशन जो है उसको ओपन करना है। तो ये रहा शेयर मी, मैं शेयर मी को ओपन कर लेता हूं। आपको इसे भी सेटअप करना है, एग्री करिए, ज्वाइन करिए, नेक्स्ट, ये परमिशन ऑफ है, इसे ऑन कर दीजिए। उसके बाद बैक आइए, यहां पे सारे परमिशन को हम स्टेप बाय स्टेप अलाउ करेंगे। यहां से मैंने अलाउ किया, ओके। सेंड और रिसीव का ऑप्शन आ गया, यहां पे रिसीव का ऑप्शन है, आप सिंपल रिसीव पे क्लिक कर लें। यहां पे देखिए कुछ परमिशन है, तो सारे परमिशन को आपको स्टेप बाय स्टेप, जो भी परमिशन अगर ऑफ है ना तो आप उसे ऑन करें। उसके बाद बैक आए, यहां से टर्न ऑन पे क्लिक करेंगे, अलाउ कर देंगे। अब उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, यहां से अलाउ कर देंगे। अब यहां पे देखिए ये क्यूआर कोड आ गया, अब इसे स्कैन करना है तो हम सिंपल इसे स्कैन करेंगे। जैसे ही आप स्कैन करेंगे आप देखेंगे दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। ये देखिए कनेक्टिंग प्रोसेस हो रहा है, थोड़ा सा वेट करिए, दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। यहां पे कनेक्ट का ऑप्शन आया, कनेक्ट पे क्लिक करिए, ओके। और ये देखिए दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो गई। अब ये जो डिवाइस है दोस्तों ये लॉक डिवाइस है और ये मैंने दूसरी डिवाइस ली है। आपको सेकंड डिवाइस में शेयर फाइल पे क्लिक करना है, एप्स पे क्लिक करना है, activity launcher आपने इंस्टॉल किया था इसे चेक करना है और उसके बाद सेंड कर देना है। activity launcher इस डिवाइस में सेंड हो गया। अब इस डिवाइस का वर्क फिनिश, इसको मैं साइड में रख लेता हूं। अब इस डिवाइस में देखिए दोस्तों activity launcher हमने सेंड किया था और इसमें activity launcher सेंड हो गया। अब आपको सिंपल करना क्या है, इसको इंस्टॉल कर लेना है और यहां पे रन का ऑप्शन आएगा, रन पे क्लिक कर दें और उसके बाद ओके कर दें। activity launcher यहां पे आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगा। वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा।
Okay, activity launcher open हो गया। अब दोस्तों आप यहां से नीचे आए, आपको दिखेगा सेटिंग, आपको नीचे आना है, आपको यहां पे दिखेगा सेटिंग, ठीक है। तो यहां पे मैं नीचे आता हूं, सेटिंग आपको यहां पे सर्च करना है। ये देखिए यहां पे दो सेटिंग आपको देखने को मिल रही है, जो फर्स्ट वाली सेटिंग है आप इस पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद आप नीचे आए, आपको यहां पे दिखेगा सब सेटिंग। ध्यान से, बहुत ध्यान से आपको सर्च करना है, सब सेटिंग आपको दिखेगा। तो यहां से नीचे आए, आपको यहां पे दिखेगा सब सेटिंग। तो यहां पे थोड़ा सा ध्यान से आपको सर्च करना है, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, ये रहा सब सेटिंग। आप सिंपल सब सेटिंग पे क्लिक करें तो आप देखेंगे आपके डिवाइस की सेटिंग ओपन हो जाएगी। ओके, डिवाइस की सेटिंग ओपन हो गई दोस्तों। अब यहां से आप नीचे आ जाएं, यहां पे आपको दिखेगा एडिशनल सेटिंग, आप इस पे क्लिक करें। उसके बाद एसेसिबिलिटी पे क्लिक करें, एसेसिबिलिटी मेन्यू दिखेगा, इस पे क्लिक करें। एसेसिबिलिटी मेन्यू ऑफ है, आप इसे यहां से ऑन कर दें, अलाउ कर दें। तो ये देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ऑन हो गया और इसका सिंबल आपको यहां पे देखने को मिलेगा। इस सिंबल पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों ये सारे ऑप्शंस यहां पे देखने को मिलेंगे। और अब दोस्तों अब आपको बैक जाना है डिवाइस की मेन सेटिंग में, तो यहां ऊपर से आप बैक आ जाइए डिवाइस की मेन सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद ऐप्स दिखेगा, ऐप्स पे क्लिक करें, मैनेज ऐप्स पे क्लिक करें, कोने में थ्री डॉट दिखेगा, इस पे क्लिक करें, शो ऑल ऐप आप इस पे क्लिक करें। अब देखिए दोस्तों यहां पे आपको नीचे आना है, यहां पे आपको दिखेगा एंड्रॉयड ऑटो, आप इस पे क्लिक करें। आपको करना क्या, इस एप्लीकेशन को पहले डिसेबल करना है, डिसेबल पे क्लिक करिए, डिसेबल ऐप करिए, फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए, क्लियर डेटा आप इस पे क्लिक करें, क्लियर ऑल डेटा इस पे क्लिक करें और यहां से ओके कर दें, ठीक है। उसके बाद ऊपर से आप बैक आ जाएं। बैक आने के बाद सेकंड एप्लीकेशन एंड्रॉयड सेटअप आप इस पे क्लिक करें, इसे पहले आप फोर्स स्टॉप कर दें, उसके बाद ओके कर दें, क्लियर कैच करें और यहां से ओके कर दें, ठीक है। उसके बाद ऊपर से आप बैक आ जाएं। बैक आने के बाद दोस्तों आपको यहां सर्च ऐप दिख रहा है, आप इस पे क्लिक करें। यहां पे आपको टाइप करना है दोस्तों प्ले, प्ले टाइप करेंगे, गूगल प्ले सर्विसेज दिखेगा, आप इस पे क्लिक करें। इसे आपको डिसेबल करना है पहले, तो डिसेबल करिए, उसके बाद डिसेबल ऐप करिए, ठीक है। यहां पे आपको दिखेगा फोर्स स्टॉप, फोर्स स्टॉप करिए, उसके बाद ओके करिए, क्लियर डेटा दिखेगा, इस पे क्लिक करिए, क्लियर कैच इस पे क्लिक करिए, यहां से ओके, आप ओके कर दें, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों अब आपको डिवाइस को रिबूट कर देना है। पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखिए और डिवाइस को रिबूट करिए, यानी कि रिस्टार्ट करना है। तो यहां से डिवाइस को मैं रिबूट करता हूं। अगर आपने वीडियो स्किप नहीं किया, आपके पास पोको की मोबाइल हो या रेडमी की मोबाइल हो, दोनों ब्रांड्स एक ही होते हैं, पोको, रेडमी, शाओमी, एमआई, ये सारे ब्रांड्स एक ही हैं। अगर उसका सॉफ्टवेयर हाइपर ओएस से अप टू डेट है तो सारे मॉडल्स का एफआरपी इसी तरीका से बाईपास होगा, चाहे वो कोई भी मॉडल हो। अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे बैठे अनलॉक करवानी हो तो इसके लिए भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है।
डिवाइस रिबूट हुई है, वेट करिए इसे ऑन होने तक। डिवाइस रिबूट होकर ऑन हो गई और अब दोस्तों आपको सेटअप करना है तो सेटअप करते हैं। सिंपल हम यहां नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, इसे ऊपर कर लेंगे, छोटा सा बॉक्स है उसको चेक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, स्किप दिस स्टेप, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। ओके, डिवाइस ऑटोमेटिक वाईफाई से कनेक्ट हो जाएगी, उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। गेटिंग योर फोन रेडी, यहां पे आपको वेट करना है, just a few moment wait करना है। यहां पे डोंट कॉपी का ऑप्शन आएगा, कोई जल्दबाजी नहीं, वेट करिए, यहां पे डोंट कॉपी का ऑप्शन आएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशंस पाने के लिए चैनल को सपोर्ट कर लें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें। यहां देखिए दोस्तों डोंट कॉपी का ऑप्शन आया, आप डोंट कॉपी पे क्लिक करें और अब ध्यान दीजिए यहां ऊपर की तरफ ये देखिए चेकिंग फॉर अपडेट, ये ऑप्शन आ जाएगा चेकिंग फॉर अपडेट, और ये देखिए कंटिन्यू राउंड करेगा। अब इसके आगे कुछ भी प्रोसेस नहीं होगा। अब दोस्तों वर्क शुरू होता है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट का, तो ध्यान से देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले आप इस पे क्लिक करिए, यहां पे गूगल असिस्टेंट दिखेगा, गूगल असिस्टेंट पे क्लिक करें, यहां पे कोने में दिखेगा सेटिंग। जैसे ही सेटिंग दिखेगा आपको तुरंत सेटिंग पे क्लिक करना है। ये देखिए सेटिंग दिखा, मैंने सेटिंग पे क्लिक किया और ये देखिए गूगल प्ले सर्विसेज ओपन हो गया। ध्यान दीजिए अगर ओपन नहीं होता है तो यही प्रोसेस आपको कई बार रिपीट करना है, तब तक रिपीट करना है जब तक कि गूगल प्ले सर्विसेज ओपन ना हो जाए। ओके, तो गूगल प्ले सर्विसेज ओपन हो गया। यहां पे देखिए इनेबल का ऑप्शन है, आपने गूगल प्ले सर्विसेज को डिसेबल किया था, आप इसे इनेबल करें, तो यहां से मैंने इनेबल किया। ओके, ये देखिए गूगल प्ले सर्विसेज इनेबल हो गया। अब दोस्तों यहां से आपको एक एक पॉइंट बैक जाना है और वेट करना है गूगल सर्विसेज के लिए, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, यहां से मैं एक पॉइंट बैक चलता हूं, वेट करूंगा और ये देखिए गूगल सर्विसेज आ गया, आ गया ना गूगल सर्विसेज, यानी कि अब हमारे डिवाइस का FRP पूरी तरह से बाईपास हो गया। मैं कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूं। अगर दोस्तों आपने वीडियो को स्किप नहीं किया है तो यकीनन आप पोको या रेडमी की कोई भी मोबाइल आपके पास हो, अगर उसका सॉफ्टवेयर हाइपर ओएस से अप टू डेट है तो इस ट्रिक को फॉलो करके दोस्तों आप पोको या रेडमी के सारे मोबाइल का FRP बहुत इजीली बाईपास कर सकते हैं। यहां पे देखिए Xiaomi, Xiaomi hyper OS setup complete, last में एरो मिलता है, इस एरो पे क्लिक करेंगे और बस अब जाके हमारी डिवाइस पोको F4 का FRP लॉक यानी कि गूगल अकाउंट लॉक पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया और डिवाइस हमारी पूरी तरह से अनलॉक हो गई। एक्सेसिबिलिटी आपने ऑन करके रखा, इसे ऑफ कर दें। इसके लिए आपको जाना होगा डिवाइस की सेटिंग में, नीचे आ जाए, आपको दिखेगा एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक करें, एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करें, एक्सेसिबिलिटी मेन्यू पे क्लिक करें, यहां से ऑन करके रखा इसे ऑफ कर दें। ये पूरा फुल प्रोसेस था दोस्तों हाइपर ओएस Android 14 का FRP Bypass करने का। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। अच्छी लगे वीडियो तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशंस पाने के लिए चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.